अगर आप अभी इन सब्जियों के बीज को लगा लेंगे तो बारिश में आपको ढेर सारी सब्जियां सही मौसम में और सही टाइम पर तोड़ने के लिए मिलेगी। तो अभी बीज लगाने का समय आ चुका है, तो आप किस प्रकार से बीज को उगाएंगे और इस गर्मी के मौसम में बीज को किस प्रकार से अंकुरित करना है, साथ में किस प्रकार से लगाना है, ये सभी जानकारी मैं आपको आज इस वीडियो में देने वाली हूँ। और बीज को किस चीज़ में लगाने से बीज आपके तैयार हो जाएंगे बारिश तक। तो हम अभी जब बारिश के बीज लगाएंगे तब हमें बारिश में अच्छी सब्जी मिलेगी, क्योंकि अगर हम बारिश का इंतज़ार करेंगे तब जाकर बीज लगाएंगे तो हम फिर लेट हो जाएंगे और हमारी जो पौधों में सब्जियां लगेंगी वो ठंड के आते आते उनमें सब्जियां लगेंगी। इसलिए हम पौधे पहले ही तैयार कर लेंगे। उसके बाद जैसे ही जुलाई आएगी तो हमारे पौधे तब बड़े भी हो जाएंगे और जैसे ही बारिश स्टार्ट होने लगेगी हमारे पौधों में सब्जियां भी लगने लग जाएगी। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाली हूँ, बीज को किस प्रकार लगाना है, किस चीज़ में लगाना है, साथ में मिट्टी को किस तरीके से बनाना है, जिससे कि आप इस मई की गर्मी में भी बीज को आसानी से ग्रो कर पाएंगे। तो इसके लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, क्योंकि आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है और सही जानकारी मिलने वाली है। तो मेरा नाम है उर्मिला, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel village terrace garden में। अगर आप पहली बार हमारे वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक करें, क्योंकि आपको फिर इस तरह की वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि बीज को लगाना किसमें है। तो आपको सीडलिंग ट्रे में बीज को बिल्कुल भी नहीं लगाना है। अगर आप सीडलिंग ट्रे में बीज को लगाएंगे तो वहाँ पर बीज ग्रो नहीं होगा, क्योंकि उसमें मिट्टी थोड़ी सी ही आती है जो कि तेज़ धूप के कारण सूख जाएगी और गर्मियाँ भी इतनी तेज़ है कि उसे हम छाँव में रखेंगे तब भी मिट्टी सूख जाएगी और फिर हमारा बीज ग्रो नहीं होगा। इसलिए आपको इस तरह की पॉलीथीन में बीज को लगाना है, क्योंकि इसमें मिट्टी भी ज़्यादा रहेगी जिससे मॉइस्चर बना रहेगा और हमारे बीज जल्दी ग्रो होंगे। और बीज इसमें एक महीने रहने वाले हैं, एक महीने बाद ही हम उन्हें ट्रांसफ़र करेंगे, तब तक पौधे बड़े हो जाएंगे और उनमें रूट भी बहुत ज़्यादा बन जाएगी। तो उन्हें फैलने के लिए भी हमें जगह चाहिए होगी, तो इनमें पर्याप्त मात्रा में उन्हें जड़ फैलाने में आसानी होगी और पौधा अच्छे से चलेगा हमारा। और मैं इस, इस तरह के डिस्पोजल गिलास में भी बीज ग्रो करती हूँ, लेकिन ये फिर सही है, लेकिन अभी अगर आप बीज लगा रहे हैं तो इस प्रकार की पॉलीथीन या बैग में लगाएं। तो अब हमें बीज लगाने के लिए अच्छी मिट्टी की भी ज़रूरत होगी। तो इसके लिए चलिए अब हम अच्छी मिट्टी तैयार करते हैं। तो मिट्टी को भी आपको अच्छा बनाना है ताकि हमारे जो बीज हैं वो सही से ग्रो हों और एक महीने तक उन्हें अच्छा खाद पानी मिलता रहे। तो इसके लिए आपको चाहिए मिट्टी, और मिट्टी में आपको आधा खाद मिलाना है। आप गोबर की खाद मिला सकते हैं या आपके पास किचन वेस्ट की खाद हो तो उसको भी मिला सकते हैं। तो मैंने इस मिट्टी में पहले पौधे लगाए थे, साथ में मैंने इसमें किचन वेस्ट वाली मिट्टी को भी मिला दिया है। तो अब हमने इसमें पहले पौधे लगाए थे, तो इसमें कुछ इस तरीके के कंकर पत्थर और कुछ पौधों की जड़ वगैरह और वेस्ट मटेरियल है। तो सबसे पहले हमें इस मिट्टी में से इन सभी को निकाल लेना है और मिट्टी को अच्छा बारीक और भुरभुरा बनाना है ताकि उसमें ज़्यादा देर तक पानी रुका ना रहे। तो इस प्रकार से मैं जो बड़ी वाली मिट्टी है, साथ में कंकर पत्थर और जो भी पेड़ पौधों की जड़ वगैरह है उसे मैं हटाकर मिट्टी को एकदम एक लेवल में बना रही हूँ। तो आपको भी मिट्टी को इस प्रकार से अच्छी कर लेना है बीज लगाने के लिए, क्योंकि हम बीज लगाने वाले हैं तो पॉलीथीन बैग छोटा होता है, उसमें अगर कहीं भी गैप रहेगा तो हमारे बीज हिल सकते हैं और उसमें जो जड़ें बनेगी उठाने धरने में वे टूट भी सकती है। तो इसलिए हमें मिट्टी को एक शेप में और अच्छे से बनाना है। और भी हम इस मिट्टी में अच्छी खाद मिलाने वाले हैं और कुछ फंगस से बचाने के लिए चीज़ें मिलाने वाले हैं। तो ये सभी चीज़ आपको घर पर आसानी से मिल जाएगी। तो देखिए इस मिट्टी में से मैंने इतना सारा कचरा निकाला है, तो इसे हम फेंकने वाले नहीं हैं। इन्हें हम जो बड़े ग्रो बैग भरेंगे उस मिट्टी में मिला देंगे तो उसमें ये अच्छे से डिकम्पोज हो जाएंगे और फिर से खाद बन जाएंगे। तो मैं इस मिट्टी में मिलाने वाली हूँ इतनी सारी चीज़ें, जिससे कि एक महीने तक हमारे पौधे अच्छे से ग्रो होंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, तो ताकि हमारे जो बीज हैं उनमें कोई भी फंगस वगैरह ना लगे और मिट्टी भी अच्छी बनी रहे। और मैं इसमें थोड़ी मात्रा में सूखी हुई चाय की पत्ती भी मिला रही हूँ, जिससे कि हमारी मिट्टी में सभी खाद हो जो पौधे के लिए ज़रूरी हो। तो ये सभी मैं जब ग्रो बैग भरती हूँ तब भी मिलाती हूँ। और मैंने चूना डाल दिया है और मैंने इसमें ये राख मिलाई है ताकि कोई भी कीड़े वगैरह मिट्टी में ना लगे।
और थोड़े मैंने इसमें प्याज के छिलके भी मिलाए हैं और मैंने इसमें मिलाए हैं ढेर सारे नीम के पत्ते, जो कि हमारी मिट्टी को अच्छा बनाती है और कोई भी फंगस वगैरह हमारी मिट्टी में नहीं लगता, जिससे कि बीज भी ख़राब नहीं होते, साथ में पौधों की जड़ों में भी कोई भी रोग नहीं होता। इसलिए मैं जब भी मिट्टी बनाती हूँ तो उनमें ढेर सारे नीम के पत्ते डाल देती हूँ। ये सभी सामान आपको घर पर आसानी से मिल जाएंगे। अब इन सभी को हमें मिट्टी में अच्छी तरीके से मिलाना है। उसके बाद में हमें इन्हें उन पॉलीथीन में भरना है। तो आप चाहें तो डिस्पोजल में भी बीज लगा सकते हैं, लेकिन मैं अभी इनमें नहीं लगाऊंगी। इनमें मैं बैगन और मिर्च इस तरीके के पौधे लगाऊंगी, लेकिन बेल वाली सब्जियों को भी लगा सकते हैं। लेकिन अभी बीज को सही से ग्रो करने के लिए हमें इस तरीके से पॉलीथीन के बैग बनाने होंगे। तो ये सभी बैग मैंने घर पर ही बनाए हैं। मैंने इसमें स्टेपलर की पिन लगा दी है पीछे दोनों कोनों को पकड़कर। साथ में इसमें मैंने कुछ छेद भी किए हैं ताकि एक्स्ट्रा पानी बाहर निकल सके। तो इनमें हमें मिट्टी को अच्छे से भरना है और कोई भी गैप इनमें नहीं होना चाहिए। तो आप इस तरीके से इन्हें एक एक बार उठा उठाकर इस तरीके से अच्छे से मिट्टी को दबाकर भर दीजिए। थोड़ी जगह मैंने खाली रखी है ताकि जो हम पानी दे उसमें अच्छे से एडजस्ट हो सके। तो इतने बड़े बैग में हम एक या दो बीज आसानी से लगा सकते हैं, जिससे हम कम जगह में ज़्यादा बीज भी लगा लेंगे और हमारे पौधे एक साथ बहुत सारे तैयार भी हो जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने सभी ग्रो बैग को भर लिया है और अब आप चाहें तो इन पर पौधों के नाम भी लिख सकते हैं कि आपने कौन से बीज इनमें लगाए हैं, जिससे कि आपको पता रहेगा जो भी बीज ग्रो होगा तो कि ये कौन सा बीज ग्रो हुआ है। और बीज लगाने से पहले हमें इनमें अच्छे से पानी देना है, क्योंकि अगर हम बीज लगाने के बाद में इसमें पानी देंगे तो हमारे बीज भी पानी के साथ नीचे चले जाएंगे और वे ग्रो होने की जगह उसी में पड़े हुए ख़राब हो जाएंगे। एक बार हम पहले इनमें पानी दे देंगे तो मिट्टी भी अच्छे से सेट हो जाएगी और जितनी मिट्टी को नीचे जाना है उतनी मिट्टी नीचे हो जाएगी और हमारे जो हम बीज लगाएंगे वो सही से ग्रो होंगे। तो आपको इतना पानी इसमें डालना है कि नीचे से ड्रेनेज होल में से ये पानी निकलने लग जाए। और आप चाहें तो बीज लगाने से एक दिन पहले इस तरीके से सभी ग्रो बैग में पानी देकर रख दें, जिससे कि मिट्टी अच्छे से सेट हो जाएगी।
अगर हम पानी डालने के जस्ट बाद बीज लगाते हैं तो मिट्टी अपने आप जम जाती है, उसमें हम जब गुड़ाई करते हैं तो वो मिट्टी जम जाती है। इसलिए आप एक दिन बाद ही बीज लगाएं पानी देने के बाद, तो मिट्टी अच्छे से भी हम उसकी गुड़ाई कर पाएंगे और बीज भी हमारे सही से लगेंगे और मिट्टी जमेगी भी नहीं। तो चलिए अब हम बीजों को लगाते हैं। तो आप अभी बेल वाली सब्जियों के बीज को आसानी से ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि इन्हीं बीज को निकलने में टाइम लगता है। बैगन, मिर्च, ये सभी बीज तो आसानी से ग्रो हो जाते हैं क्योंकि ये छोटे बीज होते हैं। और लौकी, करेला, तोरई इस तरीके के बीज हैं जो बहुत लेट से ग्रो होते हैं और इन्हें ग्रो होने में बहुत टाइम लग जाता है। मैं इतने सारे बीज लगाने वाली हूँ। इनमें लौकी के बीज हैं, बीन्स है, करेला और भी ढेर सारे बीज हैं। तो ये भी जो मैंने बरसात में लगाए थे, उन बीजों को मैंने अच्छे से सेव करके रख रखा था। तो अब मैं इन्हीं बीज से पौधे तैयार करके फिर इन्हें लगाने वाली हूँ। तो बीज को हमें लगाने से पहले इन्हें हमें रात भर पानी में भिगोना होगा, जिससे कि हमारे बीज बहुत जल्दी अंकुरित होंगे और मिट्टी में लगाने के चार पाँच दिन बाद ही ये पत्तियां निकालने लग जाएंगे। तो इसलिए आपको इन्हें पानी में भिगोकर रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये बहुत ही बड़े बीज होते हैं, साथ में ये बहुत ही कड़क होते हैं। तो इन्हें ग्रो होने में अगर हम डायरेक्ट लगाएंगे तो सात आठ दिन और पंद्रह दिन भी लग सकते हैं। तो इसके लिए हमें इन्हें रात भर पानी में भिगो देंगे तो ये अंकुरित हो जाएंगे और फिर अच्छे से ग्रो होंगे। तो इस तरीके से मैंने डिस्पोजल गिलास में इन्हें पानी भर कर रख दिया है और अब हमें इन्हें रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। ये अभी पानी में तैर रहे हैं, लेकिन कल तक ये नीचे चले जाएंगे और इनमें अंकुरन भी शुरू हो जाएगा। तो चलिए अब हमने जो ग्रो बैग में पानी दिया था, तो अब उन ग्रो बैग को हम उनकी मिट्टी की गुड़ाई कर लेते हैं, क्योंकि पानी देने के बाद इस तरीके से मिट्टी जम जाती है। तो मैंने रात को ही इनमें पानी डालकर रख दिया था। तो देखिए कितनी अच्छे से हमारी मिट्टी में गुड़ाई हो रही है। तो इस तरीके से मैंने पूरे ग्रो बैग की मिट्टी में अच्छी गुड़ाई कर ली है। तो बीज लगाने के बाद हम कोई भी गुड़ाई नहीं कर पाएंगे, इसलिए मिट्टी जम जाती है। तो इसके पहले हमें अच्छे से मिट्टी की गुड़ाई करना है, ताकि जो भी हम ये बीज लगाएं तो उन्हें अच्छे से ग्रो होने में मदद मिले। तो ये देखिए बीज, तो बीज कुछ इस प्रकार के हो गए हैं रात भर धरने के बाद।
इनमें अंकुरण भी शुरू हो गया है। तो चलिए अब हमें इन्हें लगाना किस प्रकार है। तो बीन्स के बीज आप एक ग्रो बैग में तीन चार लगा सकते हैं, क्योंकि ये छोटे-छोटे होते हैं और आसानी से ये ग्रो हो जाते हैं। तो इन ग्रो बैग में मैंने लौकी के दो-दो बीज लगाए हैं और करेला के दो-दो बीज लगाए हैं, जिससे कि दोनों पौधे अच्छे से ग्रो हो सके। और भी बीज मेरे पास बच गए थे तो मैं इतने ही बैग बनाए थे, तो अब मैं इन डिस्पोजल गिलास में भी उनको लगा रही हूँ। तो बीज लगाने का वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाया, इसलिए मैं अब आपको इन डिस्पोजल गिलास में बीज लगाकर दिखाती हूँ कि किस प्रकार आपको बीज लगाना है। तो हम सबसे पहले लौकी के बीज लगाएंगे। तो इस तरीके से आपको लौकी के बीज लगाने हैं। जिस साइड इसमें चोंच टाइप की है उधर उसे नीचे की साइड रखना है और चौड़ाई वाला हिस्सा हमें ऊपर की साइड में रखना है, क्योंकि बीज हमारा इस प्रकार से ही ग्रो होता है। इन डिस्पोजल गिलास में मैंने एक एक बीज ही लगाए हैं। तो बीज लगाने के बाद मैं इन डिस्पोजल गिलास में पानी दे रही हूँ। तो पानी हमें मिट्टी में सबसे पहले ही देना चाहिए, क्योंकि देखिए मैंने इसमें इतना पानी डाल रही हूँ तब भी पानी हमारा ऊपर ही ऊपर रह रहा है, नीचे तक हमारा पानी नहीं पहुँच पा रहा है और जो छेद हमने बनाए हैं उनमें से पानी निकल भी रहा है। इसलिए हमें हमेशा पानी बीज लगाने से पहले ही देना चाहिए। तो इस प्रकार से मैंने इनमें सभी में पानी दे दिया है और जो अभी हमने बीज लगाए हैं इन ग्रो बैग में, उनमें भी हमें थोड़ा-थोड़ा पानी दे देना है। तो इनमें हमें स्प्रे बोतल से थोड़ा सा पानी का छिड़काव कर देना है, ताकि ऊपर की मिट्टी है जो नमी बनी रहे उसमें। तो अगर हम इस तरीके से अब बीज लगाएंगे तो थोड़े दिन में हमारी मिट्टी सूख जाएगी और बीज सही से ग्रो नहीं होंगे। तो इसलिए गर्मी में आप अभी बीज लगा रहे हैं तो आपको चाहिए एक टब। इन बैग में नमी होना बहुत ही ज़रूरी है, जब ही हमारे बीज ग्रो होंगे। अगर आप एक दिन पानी देना भी भूल जाएंगे तो इस टब की मदद से इनमें पानी मिलता रहेगा। तो आपको कुछ इतना पानी इसमें भर लेना है टब में और इन सभी बैग को इस प्रकार से रख देना है, जिससे क्या होगा कि जितना भी पानी इन्हें ज़रूरत होगी उतना नीचे से मिलता रहेगा और हमारे जो बीज हैं वो अच्छे से ग्रो होंगे। भले ही हम इसमें कभी पानी देना भूल भी जाएंगे तो इनमें नीचे से पानी मिलेगा और बीज सही से और जल्दी ग्रो हो जाएंगे। तो मैं सभी बैग को इसमें धर रही हूँ और इसे अब हमें रख देना है जहाँ पर दोपहर की धूप ना आती हो, रखना है जहाँ पर कम धूप आती हो। तो अब हमारे इन ग्रो बैग में 24 घंटे मॉइस्चर बना रहेगा, जिससे कि हमारे पौधे अच्छे से ग्रो होंगे और वे तेज़ धूप के कारण सूखेंगे भी नहीं। और आप चाहें तो इस तरीके से अपने जो ग्रो बैग रखे हैं उनमें पहले से ही पौधे लगाए हुए हैं उनमें भी आप रख सकते हैं, जिससे पौधे की छांव भी हमारे इन डिस्पोजल गिलास पर रहेगी और नीचे से मिट्टी में से भी मॉइस्चर निकलता रहेगा, जिससे कि ये सूखेंगे नहीं और इनमें भी बीज जल्दी से ग्रो हो जाएंगे। तो वो वाला तरीका ज़्यादा अच्छा है अगर आपको अभी बीज उगाना है तो। तो इस प्रकार आप अभी बीज लगाएंगे तो आपको बरसात के सीज़न में अच्छी सब्जी अपने छत पर से तोड़ने के लिए मिलेगी। अगर आप बारिश का इंतज़ार करेंगे, जुलाई में बीज लगाएंगे तो बीज ग्रो होंगे और लेकिन उनमें जो सब्जियां लगेंगी वो बहुत लेट लगेंगी, जिससे कि क्यों ना हम अभी लगाएं, जिससे बारिश आते ही हमारे पौधे अच्छे से ग्रोथ करने लगेंगे और उनमें ढेर सारी सब्जियां सही समय पर हमें तोड़ने के लिए मिलेगी। तो इस प्रकार से आप बारिश के बीजों को लगा सकते हैं। तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें इसी तरह के वीडियो देखने के लिए। वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करके आल पर ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आपको आने वाला नया वीडियो जल्दी से नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।